ना मिट्टी की खुदाई करनी है, ना गुड़ाई करनी है, बस आपको एक चम्मच ये सफ़ेद रंग की चीज़ लेनी है। इसके बाद जिस पौधे पर कभी नींबू नहीं आया है उस पर भी नींबू आने लगेगा, फल बन जाएंगे, छोटे-छोटे फल बनेंगे और जो फल बन गए हैं उनका साइज तेज़ी से बड़ा होने लगेगा। तो वीडियो में जानेंगे आखिर ये सफ़ेद रंग की चीज़ है क्या, इसका प्रयोग नींबू में कब और कैसे कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप पहली बार हमें देख रहे हैं तो जल्दी से हमें सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके इसे दस हज़ार बार शेयर ज़रूर कर दीजिए। फ्रेंड्स, आप में से बहुत सारे लोगों की शिकायत है कि उनका नींबू पाँच साल का हो गया है, नर्सरी से पौधा लेकर आए थे, फूल ही नहीं आ रहा है। फूल आ जाता है तो फल नहीं बनता है, फल बन गया तो साइज छोटा होकर गिर जाता है, या ब्रांच जो है काली पड़ रही है, पत्तियां पीली पड़ गई हैं, पर नींबू नहीं लग रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं, जितनी भी समस्याएं हैं, इनका एक सॉल्यूशन हम लेकर आए हैं। वीडियो के शुरू में जो चीज़ हमने दिखाई है उसका प्रयोग करना आपको बताएंगे। इसके बाद अगर आपके नींबू की पौधे की पत्तियां पीली पड़ रही हैं या उस पर फल नहीं बन रहा है, फूल झड़ रहा है, तो वो सभी सही हो जाएगा। एक सीमेंट के पॉट में बारह इंच का सीमेंट का पॉट है और इसमें हमारा एक सदाबहार नींबू का पौधा लगा है। इसी पौधे पर हम ये सभी प्रक्रिया करके आपको दिखाएंगे। अगर नींबू संबंधित कोई समस्या है तो आप कमेंट में पूरा लिखिए, हम पूरी जानकारी और समाधान देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो देखिए, अगर आपके पौधे पे फूल गिर रहा है या फूल नहीं आ रहा है तो सबसे पहले जो नींबू का पौधा है, चाहे ज़मीन पर हो या गमले में, उस पे जितनी भी आपको सूखी हुई ब्रांच दिख जाए उन्हें कट कर देना है। सूखी ब्रांच होने से मकड़ी आती है, मकड़ी डाईबैक की बीमारी लेकर आती है जिससे जला बन जाता है। इसके अलावा जो ब्रांचेस आपको इस तरीके से नंगी दिख रही हैं ना, पत्तियां नहीं हैं, उन्हें रिमूव कर दीजिए तुरंत, क्योंकि अभी हमें पौधे की ग्रोथ नहीं लेनी है, हमें पौधे पे फल फूल लेना है। अगर पौधा ग्रोथ में चला जाएगा तो इस साल भी फूल या फल आना ही नहीं है। तो मैं इसी तरीके से अपने पूरे पौधे की एक हल्की पिंचिंग ऊपर से इन्हें शाखाओं को थोड़ा-थोड़ा कट कर दूंगा। कर दिया। इसके बाद हमें एक कील या पेचकस ले लेना है और अगर गमला है या ज़मीन है तो उसमें मैं जैसे होल बना रहा हूँ ना, ड्रेनेज होल जैसे हम बनाते हैं, वैसे ही गहरे होल बना दे रहे हैं। अब होता क्या है कि मिट्टी की हम बार-बार गुड़ाई नहीं कर सकते क्योंकि पौधा सेट नहीं हो पाएगा, लेकिन हमें खाद या जो भी हम पोषक तत्व देंगे वो नीचे तक जाने चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पर छेद बना रहे हैं चार पांच, जिससे जो भी चीज़ हम पोषक तत्व देंगे वो पौधे के नीचे वाली जड़ों को आसानी से मिल जाएंगे।
इसके बाद आपको ये चीज़ लेनी है, ये काली दानेदार चीज़ आपको खाद बीज वाली दुकान पे मिल जाएगी। इसे बोलते हैं सीवीड या वायोजाइम। यह एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है जो कि ऑनलाइन मिल जाता है। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। इस खाद का प्रयोग करने से मिट्टी कार्बनिक हो जाती है, लंबे समय तक भुरभुरी बनी रहती है और अपने आप रिचार्ज होकर पोषक तत्व पैदा करती है। साथ ही साथ जो फल हैं उन पे चमक आती है, पौधा हरा भरा हो जाता है, पौधे में बीमारियों से लड़ने की क्षमता आ जाती है। तो लगभग 10 ग्राम, डेढ़ चम्मच ये सीवीड आपको इस तरीके से पौधे की सतह के ऊपर बिखेर देना है। और अब आपको चाहिए ये सफ़ेद रंग की चीज़ जो कि वीडियो के शुरू में मैंने आपको दिखाई थी। ये दानेदार जो चीज़ आपको दिख रही है इसे बोलते हैं मैग्नीशियम सल्फेट या एप्सम सॉल्ट, जो कि खाद बीज वाली दुकान पे मैग्नीशियम सल्फेट या एप्सम सॉल्ट के नाम से मिलेगा। वहाँ ना मिले तो ऑनलाइन बाज़ार की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, आप वहाँ से इसे खरीद सकते हैं। देखिए ये सॉल्ट है तो आप नमक समझ के इसे प्रयोग मत कीजिएगा। इसके प्रयोग करने से पौधे पर बीमारियां नहीं आती हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया तेज हो जाती है, जिससे पौधा जल्दी से और आसानी से भोजन बनाता है, जिससे जो पीली पत्तियां वो नहीं बनेंगी, पौधे की जड़ों का विकास जल्दी होगा, पौधा पानी और भोजन जल्दी ग्रहण करेगा, जिससे उस पर फूल फल जल्दी आएंगे। तो इसमें से आपको पाँच ग्राम एप्सम सॉल्ट एक लीटर पानी में मिक्स कर लेना है और इसे घोल लेना है। बाकी का जो पाँच ग्राम एप्सम सॉल्ट बचा है उसे पौधे पर ऊपर डायरेक्ट मिट्टी पे छिड़काव कर देना है, या सिंचाई में पानी के साथ घोल कर भी आप इसे दे सकते हैं। तो मैंने सूखा डाल दिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे हम पानी देते हैं ना, वैसे ही थोड़ा सा पानी दे देंगे, जिससे ये एप्सम सॉल्ट और हमारा सीवीड घुल कर पौधे की जो मुख्य जड़ें हैं, जहाँ से पौधा भोजन लेगा, वहाँ तक ये पहुँच जाए। इसके बाद जो बचा हुआ एप्सम सॉल्ट जो कि हमने घोल लिया है, इसे हम अपने स्पेयर पंप में भर लेंगे। ये घुलनशील होता है, जल में आसानी से घुल जाता है। इसके बाद हम पंप करेंगे और अपने नींबू का जो पौधा है उसे अच्छे तरीके से सराबोर कर देंगे। ध्यान रखिए, एप्सम सॉल्ट थोड़ा गर्म होता है तो गर्मी में इसका प्रयोग कम करें या ना करें। बरसात और सर्दियों में इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। नींबू वर्गीय जितने भी पौधे हैं, नींबू, मौसमी, संतरा, इन पे इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। या ऐसे पौधे जिनकी पत्तियां पीली पड़ रही हों उस पर भी इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा।